नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज पियार और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के ताजा होले विद रिया के एपिसोड में हरोज नई नई कहानियों के साथ मैं मौजूद होती हूँ आज मैं थोड़ा हिस्ट्री में जाओंगी थोड़ा इतहास की बात करूँगी आज मैं बात करूँगी कामेश्वर सिंग के बारे में जो दर्भंगा के राजा हुआ करते थे तो महराजा कामेश्वर सिंग बहादुर उनका पूदर नाम था उनका जन्म 28 नवंबर 1907 में हु हैं और जो लोग दर्भंगा के हैं वो बहतर तरीके से जानते होंगे उनके बारे में मैंने तो पढ़ा है ये जानकारिया प्राप की ये पढ़कर लेकिन आप लोग बहतर जानते होंगे तो प्लीज कॉमेंट करके बताईएगा तो भारत के रजबाडों में दर्भंगा इस राज की स्थापना मैथल अब्रामन जमिंदारों ने सुलवी सदी की शिरुवात में की थी बिट्रिस राज के दौरां ततकालीन बंगाल को 18 सर्किल के 4495 गाउं दर्भंगा नरेश के साशन में था राज के शासन प्रशाशन को देखने के लिए लगभग 7500 अधिकारी बाहाल किये गए थे अब हम बात करेंगे दर्भंगा राज के राजा महराजा धीराज सर्रामेश्वर सिंग गौतम के पुत्र हैं जिनके बारे में आज हम बात करें कामेश्वर सिंग इनका जनम 28 सवंब और 1907 को दर्भंगा में एक मैथल ब्राम्हन परिवार में हुआ वह 3 जुलाई 1929 को अपने पिता की मिर्तियों के बाद दर्भंगा राज की अपनी संपत्ति के सिंगहासन के उतरा धिकारी हुए जैसा कि पहले हम सब जानते थे कि पिता के जाने के बाद या पिर पिता चौरा किया था वर्स 1933-1946 तक 1947-1942 भारत की संविदान सभा के सदस्त से भी रहे और CEE ने उनका उत्थान हुआ और एक जनवरी 1933 को भारतिये समराज के सबसे प्रतित आदेश का नाइट कमांडर इन्हें बनाये गया यह सिर्फ राजा नहीं थे बहुत कुछ से 1934 के नेपाल बिहार धुकम के बाद उन्होंने राज किला नामक एक किले का निर्मान शुरू किया जो स्मृति को याद दिलाने के लिए था जब प्रिटिस राज ने महराजा कामिश्वर सिंग को मुल राज कुमार की उपाधी से समानित करने की घोशना की यह ठेका कलकत् गया था और 1949 से 40 में काम जोड़ों पर था मुकदमे की वज़ा से भी सभी सुरक्षात्मक उपायों के साथ किले के तीन किनारों का निर्मान किया गया था क्योंकि मुकदमे बाजी और राज नियाले में स्थान आदेश था सोतंतरता के बाद भारत सरकार द्वारा देशी रोयल्टी के अनमूलन उनमूलन के साथ किले पर काम छोड़ दिया गया था और दरभंगा का वो किला हम देख सकते हैं तस्वीरों में काफी पॉपुलर है और वहां काफी मंदर भी है तो भारत की सोतंतर के बाद उन्हें ज बाद जे सबहां के सदस से रहे तệc Daragliner के और 1929 से 1962 तक वह मैइतल महसवा के अध्यक्ष भी रहे और श्री भारत धर まहमंधल के भी अध्याक्षd वो बिहार Landholders Association के आजीवन अध्यक्ष थे और अखिल भारतिये Landholders Association और बंगार Landholders Association के अध्यक्ष के रूप में इन्होंने कार किया इसके अलावा इन्होंने सत्वांतर्दा पूर्व यूग के बिहार Invited Party के अध्यक्ष के रूप में इन्हें चुना गया और बिहार में कृष को पहले होता था वैसे नहीं थे काफी अलग थे राजिसवा के सदस से भी रहे उसके अलावा इन्होंने बहुत सारे कार्य किये हैं और अगर हम इनके पिता जी का बात करें तो उनका नाम था महा राजा धिराज रामेश्वर सिंग इनका शासन जो रहा 1929 तक रहा तो किला भी है जो कि हम देख सकते हैं और ऐसे जो इतने भी लोग वहां से हैं तम्यानी की दर्भंगा से हैं और जो कहानिया जानते हैं उनसे रिलेटेट कुछ भी तो आप कॉमेंट कर सकते हो आज के इस वीडियो में इतना ही कल फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ अब तक क